सर्वजीत, एक ऐसे सचे इवेंट पर आधारित मूवी है जो आपके रोंग्टे खड़े कर देगी ये मेरी दूसरी मूवी है जिसे देखकर मेरे आखों में आशु आ गए थे और ये मूवी काफी ज्यादा इमोशनल है तो मैं कोशिश करूँगा कि explanation के दोरान मैं भी आपके अंदर वो feelings लाओं जो मुझे मूवी देखते हुई हुई थी सर्वजीत मूवी 1990 से लेकर 2014 के इवेंट पर पेश्ट है जब 1990 में पंजाब और पाकिस्तान के बॉर्डर में कोई भी फैंस नहीं था था तो सिर्फ वहां पाक और इंडिया का स्थम तो कोई भी इस बाग पर गौर करके जज्ज मत करना यह मूवी 2016 में रिलीज की गई थी जिसके निर्माता उमंग कुमार थे इस मूवी की बजट सिर्फ 15 करोड की थी पर इस इस मूवी ने बॉक्स ओफिस में 43 करोड की कमाई की और आमडीवी पर इसे 7.3 की रेटिंग मिली और 33 परसेंट फ्रेश बताया गया है रोटें टोमेटो में तो बीना टाइम वेस्ट करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को तो मूवी के शुरुआत में हम देखते हैं कि पूरी पिंड सर्वजीत को ढून रही होती है क्योंकि काफी देर से वो घर नहीं आया था और ये सर्वजीत की बड़ी बहन दलपीर कौर थी और 5 दिन बीच चुके थी और अभी तक सर्वजीत का कोई पता नहीं था और टीवी थी और वो यहां से घर जाना ही सही समझते हैं अब मूवी पाश्ट की जलकिया दिखाती हैं जहां दलपीर के पाश्ट में भी काफी कुछ हुआ था पहले तो सारा परिवार काफी खुश होता है क्योंकि दलपीर प्रेगनेंट थी पर कुछ महीनों बात पता चलता दलपीर की बेटी नहीं बचसकी और इतना ही नहीं दलपीर अब मा भी नही बन सकती थी क्योग्कि उसे कुछ बाई लॉजिकल प्राप्लम हो चुका था और कुछ साल बात दलपीर का पतीए जहां पर क्या काहन अब मूवी वापस प्रेजेंट में आती है जहां पूरा परिवार सर्वजीत को ढूंडने में लगा हुआ था ढूंडते ढूंडते आठ महीने निकल चुके थे और आठ महीने के बाद दलबीर आती है एक पंडीजी के पास जो उसे सिगनल देता है कि सर्वजीत किसी दूसरे मुलक में है और कुछ दिन बाद पाकिस्तान से एक चिठी पोस्ट ओफिस में आती है और दलबीर दोड़ कर चिठी पढ़ने जाती है और चिठी पढ़ने के दौरान ये पता चलता है कि सर्वजीत दलबीर को ओफिस छोड़ने गया था और इतने में सर्वजीत का दोस्त वहां दारू की लालज दे कर उसे अपने साथ ले जाता है और दोनों दारू के नशे में इतना मंगनो हो जाते हैं कि समय का पता नहीं चलता और उसी खेत के बगल में वो दो देशों के मुलक के बीच का स्तंब था जिस पर सर्वजीत गौर नहीं करता और सर्वजीत नशे में पाकिस्तान गुश जाता है और वहीं पाकिस्तान के कुछ सिपाही आ जाते हैं और सर्वजीत को अपने साथ ले जाते हैं और पाकिस्तान में सर्वजीत को एक बकसे में बंद कर दिया जाता है और वहीं और भी कई वैसे ही बक्से पड़े थे जहां और भी हिंदुस्तानी कहती थे काफी चीक चीलाने के बाद भी कोई वहां नहीं आता और कुछ दिनों के बाद वहां कुछ सिपाही तो आते तो हैं पर बस उस बक्से में चुहे छोड़ने के लिए और वो सिपाही बस उसे यही पूछते हैं कि तुम वही हिंदुस्तानी आतंगवादी रंजीत सिंग हो ना जो पाकिस्तान में बंबलाश करवा रहा है मजबूरन उसे हा कहना पड़ता है क्योंकि उसके पास और कोई चरह नहीं था अगर वो फिर से ना कहता तो उसे फिर से उसी बकसे में डाल दिया जाता खेर काफी महीनों के बाद उसकी वीडियो बनाए जाती है जहां वो एकसेप्ट करता है कि वो रंजीत सिंग है और उसी ने पाकिस्तान में बंबलास्ट करवाय थे और फिर उसके साथ कई केदियों को कहीं और शिफ्ट कर दिया जाता है जहां एक केदी का एक वकील भी था उसी से सरवजीत में पेपर्स मांगा था और खट दलबीर कोर तक पहुचाया था और यहां दलबीर खट पोस्ट में डाली रही होती है कि तभी एक मुसल्मान लड़का उसे बताता है कि सरवजीत टीवी पर आ रहा है जिसे सुनकर दलबीर वहाँ चली जाती है वो घंटो से घंटो रात हो जाती है पर दोबारा वो न्यूज वापस नहीं आती और तभी वो मुसल्मान लड़का दलबीर को न्यूज पर दिखाता है जहां सरवजीत की फोटो चपी थी वो उर्दू में लिखी थी जो दलबीर को कुछ समझ नहीं आ रहा था और वो लड़का उसे बताता है कि सरवजीत नहीं रंजीत सिंकोफासी की सजा सुनाई गई है और वो न्यूस वो अपने पिता से पूस्तियद जिने उर्दू आती थी वो डिटेल में यह बताते हैं कि अभी सिर्फ सजा सुनाई गई है डेट अभी एलान नहीं किया गया है तो अभी हम उसे बचा सकते हैं और ये सुनकर दलबीर वहाँ से नेता के पास चली जाती है पर वहाँ से पुलिस उसे बताते हैं कि ये बहुत बड़ा केस है जिसमें ये छोटे मोटे नेता कुछ नहीं करने वाले ये प्रधान मंत्री के लेवल का केस है और दलबीर अकेले दिल्ली निकल जाती है और वहाँ उसे पता चलता है कि ऐसे वो प्रधान मंत्री से नहीं मिल सकती उनसे अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा और वो अफिसर पीम के असिस्टेंट सेक्रेटरी के डिटेल्स देते हैं जिससे जैसे तैसे दलबीर की बात हो पाती है पर अपॉइंटमेंट नहीं मिल पाती है और टाइम पानी की तरह बह रहा था और कई महिनों के बाद आखिर काल दलबीर की मुलाकात पीम से होती है जो सारी बात सुनने के बाद उनका बस एक ही रिपलाय आता है कि हम देखते हैं कि हम क्या कर सकते हैं जिस बात से दलबीर के पिता काफी ज्यादा गुस्सा होते हैं अब ये मेरे लिए काफी हेल्पलेस पाट था क्योंकि अब सर्वजीत को काल कोट्री में शिफ्ट कर दिया जाता है जहां धंग से सोने की जगा नहीं थी अब सर्वजीत को वहीं पर हगना, मुतना, सोना, सब चीज करना होगा खेर दलबीर अपना रिपलाई खत वापस सर्वजीत को भेजती है जिसमें वो ये बताती है जहां सिर्फ एक स्थम लगा था अब वहाँ पूरा फ्रेंस बना दिया गया है आश ये तीन साल पहले होता, तब सर्वजीत सायद बच सकता था और अब दिवाली आ चुकी थी, और तभी एक और न्यूज आती है कि दलबीर के पिता ने भी अब साथ छोड़ दिया है और कुछ दिनों के बाद दलबीर सीम के पास आती है पर सीम उसकी एक नहीं सुनता और वो जैसे तेसे उसके पास जाती है पर उसे घसीटते हुए निकाल दिया जाता है क्योंकि उन्हें भी यही लग रहा था कि वहाँ सर्वजीत नहीं, रंजीत सिंग है यानि वो एक आतंगवादी है जिसे दलबीर का दिल पूरी तरह से बैट जाता है और बाहर निकल के उसे लगता है कि अब कोई उप्सन नहीं बचा सिवाए अंसन के और दलबीर वहीं बैट जाती है ये न्यूज ले करके कि सर्वजीत बेगुना है अब इस कांड के बाद वो नाया न्यूज छापता है कि वो बेगुना है और ये बात लोक सभा तक भी पहुँच जाती है और कुछ दिनों के बाद दलबीर को केनेडा से हुमेन रैट्स के एडिटर का कॉल आता है जो सर्वजीत से मिलने वाला था और वो आते ही सर्वजीत के बेडियां खुलवा देता है आप सोच सकते हैं कि तीन साल की बेडियां अब जाकर निकली है खैर वो एक बॉक्स लेकर आता है जिसमें खाना और उसकी बेटियां की पेंटिंग थी और ये काफी ज्यादा इमोशन सीन था इस मूवी का और दूसरी तरफ हम दिली में हो रहे जस्टिस पूर सर्वजीत का इवेंट देखते हैं जहां तलबीर अपने भासन के द्वारा दोनों मुलकों को जगा देती है और कई हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी को अपने मूलक भेजा जाता है पर पाकिस्तान में अलगी माहोल था जहां लोग मरने मरने में उतर आये थे क्योंकि उन्हें लग रहा था कि सर्वजीत एक आतंगवादी है जिसके कारण उसके अपने लोग मर चुके थे और वो सर्वजीत को भी रिहा करने से मना करते हैं और पाकिस्तान के इस हालत से सर्वजीत की फासी की ڈेट देती जाती है जो आज से 30 दिन की बात की थी जिससे दलबीर की पैरों तले जमीन खिसक जाती है और यहां दलबीर अपना अगला कदम रखती है और वो कई बच्चों के साथ CM के रास्ते पर बैट जाती है और उन्हें पाकिस्तान का फीज़ा दे दिया जाता है और पाकिस्तान पहुँशने पर वहां एक ऑफिसर उनकी मदद करता है ताकि वो सर्वजीत से मिल सके और सर्वजीत को भी बताया जाता है कि उसकी फैमिली उससे मिलने आ रही है जिस बात से सर्वजीत काफी ज्यादा खुश हो जाता है और वो अपने उस जगह को अच्छे से साफ करता है जैसे कोई महमान उसके घर आ रहा है और जब दलबीर और सब यहां आते हैं तो कोई भी एक दूसरे पर कंट्रोल नहीं कर पाता और बेचारी दलबीर सर्वजीत को राखी भी बांगती है जो काफी क्यूट सीन था और सभी उससे वादा करते हैं कि उसे हिंदुस्तान लाकर ही रहेंगे और वहाँ से दलबीर सीधा सर्वजीत के वखील के पास जाती है जिसके पास भी कोई भी चारा नहीं था सर्वजीत को बचाने का सीवाए एक के छे दिन में सर्वजीत की फासी थी और चार दिन में सरकार चेंज होने वाली थी अगर दल्बीर सरकार चेंज होने से पहले उन सभी की माफी नामा ले आए जो सर्बजीत को गुनेगार मान रही है तो वो सर्बजीत को रिहा कर देंगे एक से दो दिन बीच चुके थे, एक से दो माफी नामा दलबीर तो ले आती है, पर अब उनका जाने का समय आ चुका था, और दो दिन में सर्वजित की फासी की डेट थी, दलबीर पूरी तरह से अपने होशो आवास को खो बैटी थी, तब उन्हें एक नई उमीद की किरन दि यानि अभी उसे फासी नहीं दी जाएगी, ये गुड न्यूज मिली ही थी कि एक नई बैड न्यूज उनका इंतिजार कर रही थी, कि कसाब ने इंडिया पर आतंगवादी हमला कर दिया है, अब यहां एंट्री होती है आवेश शेक की, जो पाक का एक वकील और काफी रहम दिल था, वो अकेला उस पस में चड़ता है, जो पाक से इंडिया आती है, जो सर्वजीत के लिए जस्टिस चाहते थे, पर जब वो इंडिया आता है, तब उस पर सब भड़क पड़ते हैं, पर दलबीर उसका स्वागत करती है, और वो भी इनको जॉइन करता है, पर नेक् साथ ये थी, कि सर्वजीत का वकील भी हार मान चुका था, उसने भी अपने हाथ खड़े कर दिये थे, कि अब सर्वजीत को कोई नहीं बचा सकता, कि सर्वजीत नहीं बचने वाला, इस वज़ा से आवेश ये केस टेक ओवर कर लेता है, और वो सिगनेचर के लिए सर्वज सर्वजीत के पीछे पड़े हुए हैं, पर कोई भी असली रंजीत सिंग के बारे में बात भी नहीं कर रहा है, सबसे पहले तो उन्हें रंजीत सिंग को खोजना पड़ेगा, और आवेश अपना लेप्टोप उन्हें दे देता है, ताकि वो असली रंजीत को ढूंड निक और अब शादी भी हो चुकी थी, और कुछ दिन के बाद असली रंजीत भी पगड़ा गया था, पर पुलिस स्टेशन में उसका एक अलगी अटिटीट दिख रहा था, क्योंकि वो ये कहता है कि उसे अरेस्ट नहीं किया गया, बलकि वो खुद अरेस्ट हुआ है, पर ये पाकिस्तान को नहीं पसती, क्योंकि वो इंडिया में अरेस्ट हुआ था, यहां नहीं, पर ये साबित हो चुगा था, कि सर्वजीत बेगुना है, पर कुछ महिनों के बाद ये न्यूज आता है कि कशाब को फासी दे दी गई है, जिस वज़ए से काफी मशक्कत के बाद व अब वो काफी ज़्यादा फेमस हो चुकी है, हर जगा उसी के चर्चे हो रहे हैं, और अब जो वो सर्वजीत के लिए कर रही है, वो बाकी लोगों के लिए करे, क्योंकि उनकी भी फैमिली है, जिनने अपनों से मिनना है, और वहां से जब दलबीर बाहर आती है, तो वो मी जाती है और जब वो बाहर आती है तब कई सारे ओरतें उसे घेर लेती है ताकि उनके अपनों को वो वापस यहां ला सके और वो यही करती भी है और कुछ दिन के बाद ये न्यूज आती है पाकिस्तान के राश्यपती ने सर्वजीत को घर भेजने का अनौस्मेंट कर दिया ह और ये न्यूज सुनके घर वाले बहुत ज्यादा मतलब बहुत से भी बहुत ज्यादा खुश होते हैं और जब वो सर्वजीत को लेने जाते हैं तब वो तयार होकर आ चुके थे हैं पर वो सर्वजीत नहीं था वो सुर्जीत सिंग था जो वापस अपने मुल्क में आया था वो 35 साल से पाक में सड़ रहा था यहां तक कि उसके घर वाले भी उसे भूल चुके थे पर वो वापस तो आया तो अब हम यहां से हार नहीं मान सकते और दूसरे ही पल वो देली में उबर फिर से अंसन पर जुड़ जाती है और वहां के सी एम उन्हें दिलासा देते हैं क कि उन्हें यानि सर्वजीत को यहां लाया जाएगा और दूसरे तरफ कुछ लोग वकील पर हमला कर देते हैं जो तालिबान के लोग थे और यहां सभी एक जुट हो चुके थे और सब ने यह कसम खा लिया था कि यहां अब सर्वजीत को लाकर ही रहेंगे अब बस एक सिग दलबीर सभी परिवार के साथ सर्वजीत को लाने पाकिस्तान जाती है तब सभी तालिबान के लोग और न्यूज रिपोर्टर उन्हें घेर लेते हैं पर दलबीर अपनी ताकत दिखाते हुए आगे आती है पर अब काफी देर हो चुकी थी क्योंकि इससे ज्यादा इतने उसने करने को कहा था और वो काफी सारे मुसल्मानों को वापस अपने मुल्क भेजती है और काफी जादा हिंदुस्तानों को अपने मुल्क भी लाती है और अब वकील को भी यहां से जाना पड़ा जो अब स्विडेन में रहता है और उसने वहां रहकर भी चार इंड प्रूर करना और अगर चाहते हो कि ये स्टोरी और भी कई लोगों तक पहुचे तो प्लीज सेयर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं अगले मूवी एक्स्वलेनेशन में तब तक के लिए टिल देन शुबरात्री